वही मुख्य बंत्री योगी आदित तिनाथ ने कहा कि जिने आयोध्या का विकास अच्छा नहीं लग रहा और जो इस नगरी से नफरत करते हैं वे सोसल मीडिया पर दुस्प्रचार कर रहे हैं। जबकि इन लाइटों को वेंडर ने लगाया ही नहीं था और पैसा निकालने के लिए साजी स्रची थी अब वेंडर सिकंजे में आ गया है जल्दी उसके आकाओं को भी सिकंजे में लिया जाएगा। तेरा हजार एकर लेंड तीन लोगों को आमंटिक कर दी गई। मुझे बताओ क्या अयोध्या प्रॉपर में तेरा हजार एकर लेंड है क्या। पहले तो उनकी बुद्धी और विवेक पर ही मुझे संदे होता है जो लोग इस प्रकार की न्यूज देते हैं। दूसरा अयोध्या में कोई भी लेंड आमंटिक दी की गई। तो इस प्रकार की ठेक न्यूज क्यों देते हैं। एक दिन फिर दूसरी न्यूज क्याती है कि अयोध्या में धरंपत और रामपत पर 3800 स्टीट लाइट चोड़ी हो गई। यानि अयोध्या की जनता को और अयोध्या वाश्यों को कडगरा में खड़ा करने का इप्रियास ये विपक्षी दलों के लोग करते हैं। सच्चाई क्या थी। वेंडर को मार्च तक स्टीट टाइट लगानी थी चुनाओं के कानण नहीं लगाया। बाद में उसने विपक्षी दलों के साथ मिल करके ये साजिस की कि ये पैसा निकाल सकें नहीं हो पाया तो उसने च्छोटी सी ई कम्प्लेंड कर दी। लेकिन अब वेंडर ही सिखंजे में आ गया है अब उनके आगाओं को भी हम सिखंजे में लेंगे। कौन थे इसके पीछे जो अयोद्या को बदनाम कर रहे थे। और ये अयोद्या को बदनाम करने वाले वहीं लोग हैं। जिन लोगों ने अयोध्या में रामभक्तों पर गोलियां चलाई थी जिन लोगों ने अयोध्या को लौलुहान किया था ये वही लोग हैं जो लोग बड़ी बेस्रमी के साथ एक चिकिस्त एक डॉक्तर के साथ एक महिला डॉक्तर के साथ हुई हैवाई में पर बेस्रमी के सा उन जलादों का समर्थन करते वे दिखाई दे रहे हैं ये वही लोग हैं जाएके पिछडी जाती की बेटी के साथ हुए एक हैवानियत पर उन दुस्कर्मियों के साथ खड़े हैं कहते हैं निर्दोस हैं